Hello friends, welcome to my channel Pari blog cook with Pari. आज हैदराबादी किचन में फिर से आपका स्वागत है। आज हैदराबादी कोई डिश बन रही लेकिन वेज हैदराबादी आलू मटर पुलाव बन रहा है। तो मैंने सोची वेज देखने वाले हैं, जो वेज खाने के शौकीन है उनको एक हैदराबादी चटपटा पुलाव दिया जाए। तो चलते हैं हैदराबादी किचन में, ये देखिए चलते हैं और आपको देते हैं एक हैदराबादी एकदम जायकेदार चटपटी रेसिपी। चलिए किचन में चलते हैं, देखती है क्या लिए है इंग्रेडिएंट आलू मटर हैदराबादी पुलाव। ये फिश हाँ, ये ये देखिए बिरयानी राइस लिए है, दो ग्लास भर के हैं, इसको भीगने रखे हैं। हम इसको कम से कम हम इसे आधा घंटा भीगने रखेंगे और रख चुके हैं हम। ऑयल है, सन सनफ्लावर ऑयल है, तेज़पत्ता है, दालचीनी है दो, शाहजीरा है और फूल है, लौंग है तीन। यहाँ पे धनिया ज़ीरा का पाउडर है, अदरक लहसुन पेस्ट है, ये गरम मसाला पाउडर है, ये होम मेड बिरयानी मसाला है और नमक है। यहाँ है पुदीना है, दही लिए ले एक प्याला भर की, मटर है, आप मटर देख रहे हैं कितने फ्रेश है। टमाटर लिया है एक खट्टा, एक काट चॉप करके रखे हैं। लहसुन कोतमीर है, सॉरी सॉरी लहसुन नहीं है, कोतमीर धन, हरा धनिया जिसे बोलते हैं, हरी मिर्ची लिए है छः सात लिए है, तीन बड़े साइज़ के प्याज चॉप करके रखे हैं और ये आलू है, तीन आलू लिए हैं हमने। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अभी हमने गैस पे प्याला पते तपेला रख चुके हैं, ये देखिए गैस ऑन भी कर चुके हैं। अभी हम इसमें ऑयल डालेंगे। तपेला गर्म हो चुका है तो अभी हम ऑयल डालेंगे इसमें। ऑयल भी आपके टेस्ट के मुताबिक, लेकिन ऑयल का इस्तेमाल थोड़ा ज़्यादा होगा क्योंकि ये पुलाव है और हैदराबादी जो भी डिश होती है उसमें ऑयल का इस्तेमाल थोड़ा ज़्यादा ही होता है। ऑयल अच्छे से गर्म होगा तो हम इसमें डालेंगे इंग्रेडिएंट जो डालना है। ऑयल गर्म हो चुका है तो अभी हम डालेंगे हींग इसमें और गरम मसाले डालेंगे। तीन लौंग लिए थे, शाहजीरा, तेज़पत्ता, दालचीनी, फूल। चॉप करके जो प्याज रखे थे तीन बड़े साइज के वो डालेंगे।
प्याज को हमें ज़्यादा लाल नहीं करना है, हल्का सा ब्राउन करना है, जब तक हमें इसे पकाना है। जब तक यहाँ प्याज हो रहा है तो हम दूसरा मसाला तैयार करेंगे, जो यहाँ पे रखा है हरी मिर्ची और हरा धनिया तो उसे हम पीसेंगे और उसमें पीस, थोड़ा गर करेंगे, पीसने के बाद हम दही डालेंगे उसमें। चलिए। मिर्च और हरी मिर्ची थोड़ी पीस, दरदरी पीसे गई तो अभी हम इसमें दही डाल के इसको एक ग्राइंड एक मतलब ग्राइंड करेंगे। ये देखिए, ये दही, हरी मिर्ची कोतमीर हमने पीस के रख दी है। अब यहाँ पे प्याज हो रहा है। बस हमें इतना ही इसको मतलब हल्का सा लाल करना है। अभी हम डालेंगे इसमें इंग्रेडिएंट्स। ये देखिए, अदरक लहसुन। अदरक लहसुन डालने के बाद हमें इसे मिलाना है, क्योंकि अदरक लहसुन की स्मेल ना आए, बल्कि तेल में ही उसे पहला मिलाना है। धनिया ज़ीरा का पाउडर मोटा मोटा कुटा हुआ गरम मसाला। ये है होममेड बिरयानी मसाला। नमक, सांदा नमक या सेंधा नमक जो बोलते हैं हम। मिक्स करना है हमें अच्छे से। अभी सिर्फ हमने मसाले ही डाले तो इतनी खुशबू आ रही, होममेड जो हैदराबादी मसाला है बिरयानी का, उससे देखिए इतनी खुशबू आ रही है। अभी हम गैस की फिर आँच को धीमे करेंगे और फिर दही डालेंगे। जो दही, मिर्ची और हरा धनिया हमने पीस के रखा है, इसे हम अच्छे से भूनेंगे जब तक इसका ऑयल सेपरेट नहीं होता है, और धीमे आंच पे ही। धीमी आंच पे हमें इसलिए इसे भूनना है कि अगर आप फास्ट फ्लेम पे करेंगे तो दही फूटने का डर रहता है और फूटता भी है, तो आप इसको धीमी आंच पे भूनिए। ये देखिए अच्छे से भुना गया है, तेल भी सेपरेट हो चुका है। तो अभी हम डालेंगे टमाटर, जो एक टमाटर को हमने चॉप करके रखे थे, बड़ा टमाटर और खट्टा टमाटर, हैदराबादी टमाटर। अभी डालेंगे हम मटर। मिक्स करेंगे अच्छे से।
आलू डालेंगे हम। फिर से हम अच्छे से मिक्स करेंगे इसे। दो मिनट हम इसको फास्ट फ्लेम पे रखेंगे, फिर हम चावल डालेंगे इसमें। देखिए मैंने फास्ट फ्लेम पे रख दिया इसे। दो मिनट हो चुके हैं फास्ट फ्लेम पे तो अभी हम डालेंगे चावल। हैदराबादी बासमती ये चावल है। यहाँ के आप जानते हैं चावल भी बहुत मशहूर है। मिक्स करेंगे हम अच्छे से। अभी हम इस दो गिलास बासमती चावल लिए थे और आधा घंटा भिगाए थे हम। तो हम दो गिलास बासमती में तीन गिलास बॉईल वाटर डालेंगे हम। देखिए, एकदम बॉईल वाटर है ये। फास्ट फ्लेम पे हमें इसे पकाएँगे। हम इसमें अभी दो हरी मिर्ची चीर के डालेंगे। हमने दो हरी मिर्ची डाले थे अभी और हरा धनिया डालेंगे, यानी कि कोतमीर हमारी ज़बान में। ये देखिए पानी पूरा सूख गया है इसका। तो अभी हम इसको हिलाए नहीं हमने, जब कोतमीर और हरी मिर्ची डाले तो बिल्कुल नहीं हिलाए हैं। अभी हम इसको ढक के रख देंगे। इसको हम दम पे छोड़ दिए हैं और पाँच छः मिनट रखेंगे। थोड़ा हम इसको खोलेंगे और इसमें पुदीना डालेंगे और ढक के रखेंगे। वही पाँच छः मिनट मैंने आपको बोली हूँ। आलू मटर पुलाव के साथ हम रायता बना रहे हैं और रायते के लिए हमने लिए है एक बड़ी प्याज और उसको इसमें चॉप करेंगे और एक हरी मिर्ची बड़ी।
ये देखिए, इसमें ही दही डाल के हम दही डाल के इसमें ही चॉप करेंगे हम। ये देखिए, हम जिसमें इसको चॉप कर रहे थे उसी का उसमें पानी डाल के और इसमें मिक्स करेंगे। बहुत ही सिंपल सा है और यमी है ये रायता। दही, प्याज, हरी मिर्ची, बस थोड़ा सा कोतमीर ऊपर से डालेंगे, बारीक चॉप करके कोतमीर डालेंगे, नमक डालेंगे, ज़ीरा पाउडर डालेंगे, काली मिरी पाउडर डालेंगे इसमें। हम्म, काली मिरी, नमक, धनिया ज़ीरा का पाउडर। ये खाली ज़ीरा पाउडर है, धनिया नहीं है इसमें मिक्स। इसे मिक्स नहीं करना है, ऐसे ही रखना है। ये हमारा डन हो गया है रायता आलू मटर पुलाव के साथ हैदराबादी। हो चुके हैं, अभी हम खोलते हैं इसे। ये देखिए एकदम खिले खिले चावल है। टेबल पे भी प्लेटें लग चुके हैं। और ये लीजिए हैदराबादी आलू मटर पुलाव रेडी हो चुका है और उसके साथ में दही का रायता है, दही, प्याज, हरी मिर्ची का और ऊपर से ज़ीरा पाउडर है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है हैदराबादी आलू मटर पुलाव की, तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट्स करना और सब्सक्राइब करना और हर किसी को आप शेयर करना, क्योंकि आपको हैदराबादी खाने मिल रहे हैं कि सब एकदम जायकेदार लजीज होते हैं ये। दुआओं में ख़ास याद रखिए, खुश रहिए और खुशियाँ बांटते रहिए।